आज अपन पढ़ रहे हैं Moral Education, Positive Verb देखिए अपना चेप्टर चल रहा था God has met you are special God has met you are special बनाया है, देखिए question number 3 करते हैं 1, tick as many options as your things are correct यह मैं एक कुछ sentence लिखे हैं अगर आपके साथ साथ होता है तो उसको आपन को right करना है और नहीं होता है तो आपन को wrong करना है ठीक है, word has met you special because your name is unique आपका नाम अनुखा है तो आपका नाम अनुखा है ना सबसे अलग है सबका एक जैसा नाम नहीं होता ना अलग-अलग होते हैं तो yes यहापर क्या हैगा, right का ठीक हैगा 2, your face is different from others आपका face जो है, different है मतलब अलग-अलग है, others है मतलब आपका face अलग है, आपकी sister का अलग है आपकी brother का अलग है, सबका अलग-अलग है तो different हो गया तो यह भी right हुआ 2, you have the qualities of both your parents आपके माता-पिता की quality आपके अंदर है मतलब अपने माता-पिता में जो गुण होते है वो अपने में होते है मम्मी पापा में जो गुण होते है वो अपने में है अगर है, तो आपको यह आपे right करना है और नहीं है, तो wrong 2, your parents love you a lot आपके parents, आप अपने parents से बहुत प्यार करते हो करते हो ना, तो yes 2, your parents have put you in a good school आपके parents ने आपको एक अच्छे school में admission लिया है आपको parents आपको अच्छे school में पढ़ाते हैं तो right 3, you are smart, strong, caring, positive, creative and helpful आपको ने smart मतलब अच्छे, strong याने ताकतवर, caring याने देखबाल positive याने अच्छी सोचना सकारत्मक सोचना creative में कुछ-कुछ नया करना हर किसी काम में कुछ अच्छा-च्छा creative करना and helpful आप सबकी help करते हो यह सब आप में गुन है आप smart, strong, caring, positive, creative and helpful है तो right you have caring siblings आपके पास अच्छे भाई बहन है caring आपके भाई बहन? yes you have your parents buy you gifts and clothes आपके पेरेंट्स आपके लिए gifts and कपड़े खरीदे है तो भाई आने खरीदना तो खरीदेते है ना तो यह yes अभी I am a special I am a special 2 आया बच्छ आपको समझ में God has made you a special God has made you a special God has made you a special बनाया है okay thank you have a nice day Thank you have a nice day